हेलो फ्रेंज हाव आर्यू फोप सभी बढ़िया होंगे आप यह अच्छ होंगे आपका फेमिली के सभी सदेश से अच्छ होंगे मैं भी बहुत अच्छ हो ब्रूद मज़े से हूँ आज का टॉपिक आप लोग मेरा यूटूब के थंबल से पता चल गया होगा किस टॉपिक आप में चितना मन हो अपना गुस्दा ना गाली छोड़ देना अगर आपको हेल्प चाहिए मेरा इस वीडियो से तो आप वीडियो देखते रहिए आपको 100% हेल्प मिलेगा अगर फिर भी आपको समझ में आया वीडियो देखिए कमेंट लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट मैं परसनली आपको कांटक करके अपको हेल्प करोंगा मुझी आज तर जिन्ती निये कि मैं कितने लोगों को मैं है कितने लोगों को पैसे मिलत्रों करके दिया हूं 100% तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको पुरा क्लियार हो जाएगा तो जगार आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं कैसे हाव तो इंट्रो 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 इ जैसे आप click करते हो आपके समने के नया page open होगा इस तरह का आपको कहा करना अपना यूए नमबर डालना पासवर डालना capture जैसे रिखाया बढ़ा हाथ में छोटा हाथ में capital जैसे SIM-to-SIM आपको capture डरना है उसके पाद आपको sign-in करना है जैसे sign-in करते है इस तरह सब पेज ओपन होगा आपको सबसे पहले अपना service history और के वैसे आपको चेक करना है था सब कुछ चेक करने के पाद आप apply कीजिए ठीक है तो आपको सबसे पहले अपना service history चेक करना है देखिए भीव पे जाए भीव में जाके आपको second में service history उसमें अपको click करना होगा click करके आपको अपना service history चेक करना service history क्या है service history यह है कि आप कौन सा company में काम की हो कब join की हो कब छोड़े हो सब कुछ आपको वहाँ पर मिल जाएगा असर एक बात और important आपको अगर आप एक से अधिक company में काम की हो तो उसके लिए आपको पहले जो previous company उसका पैसा आपको current में transfer करना पदेगा अगर आप previous company का पैसा current company में transfer नहीं करते हो तो आपको full and final पैसा नहीं उठेगा जो current company का पैसा वही से उठेगा और बाद में जो previous company का पैसा उठाने में आपको problem होगा इससे सब से पहले आपको previous company का पैसा transfer कर लेना चाहिए ये तो आगे जाके बहुत problem होगा आपको previous company का पैसा विद्रोकरने में बहुत problem फ्रेस करना पड़ेगा उसके पड़ दोस्तों अपने passbook में जाहिए आपको कितना पीयाप का पैसा है सबकुछ चेक करना होता है यह पर आपको जाएगे आपको hackers आपकोभी आपको डेटव एकसिट मैंचन है कि निअपको देखना है आप कौन सा इसका में क्यों की आपको दोंचकर Mais अगर पैसा तब ट्रांसफर पर नोंक कमपनी मेंfish marriage सबसे पहले आपको क्या करना यह देखिए मार्ट एक्जिट में जाना है में नीचे अपको details आजएगा अगर kbc क्यों है तो एक यह जो में जांत तो 10 फीय आपको ipadet नहीं है उसमें जाइए असीतन इसाप आपको बन्यतर अपड़ेट नहीं है तो आपको बैंक में क्लिक करना होगा दिखाता हूँ निचे आज decreasing आज्ए अपना bank account नंबर आपको क्या करना उदर आपको सब्मीट करना होता है सब्मीट करने के बाद 5-7 दिन के अंदर आपका जो इंप्रूर है वह आपको डिजिल साइन के तौरा आपको के वैसे अप्रूप कर देगा जैसे आपको के वैसे पूरा सब कुछ अप्रूप हो है तो जाता है उसके बाद जाके आप आगेका प्रोसेस कर सकते हो ठीक है तो दिखिए जैसे आपको के वैसे साड़ा एप्रूब हो तो यहां पर चला आएगा देखिये बैंक टीटर एप्रूब है आदर कर्ट आप्रोव है सब कुछ आपको आप्रूब दिखेगा तो आएए चलते तागे के प्रोसेस पर दिखाता हूं तो होम बेज आएगे आप आएए ओनलाइन सर्विस लिख्याए ओनलाइन सर्विस दिखें आपको फर्स नंबर में आएगा online claim जैसे इसको click कर तो अपके समय इस तरह से प्रोसेस open हो जाएगा form open हो जाएगा आपको क्या करना देखिए यहां आगा bank account number डालना है आप जो bank account number अपना क्यवाइस में किये उस bank account number को आपको आपको एक बड़ डालना होगा अब यहां पर एंटर कीजिए अपना bank account number मैं अपना bank account number डालना हो करने के बाद को verify वे क्लिक करना है verify जैसे क्लिक करते हो उसके आप सामने इस तरह से फॉर्म को यह भरन होगा आपको यह पर क्लिक करना यह पर जैसे क्लिक करता है नीचे देखिए आगे लिखा होगा process to continue claim यह पर प्रोसेस पर क्लिक करना होता है प्रोसेश पे जैसे क्लिक करते हो उसके बाद आपके सामी इस तरह से विंडो ओके ओपन होगा जैसे आप आके नीचे आ यह यहाँए आप पर सलेक किचे आप form 19 पहले आपको form 19 form feminist करना पदेary हो उसके बाद total pension के लिए form 10 क्लिक करना पदेगा फलेन का बाद form 19 क्लिक करना पदेगा promises प्रोसेस हो का form 10 form 10 जो होता है वो pension कता form 19 होता full and final amount हो ठीक है तो करने form 19 बह необходимо क्लिक करोंगा कि फारम 10 जो होते है प्रिंसर्ण यदियन का होता है था से आपको प्रिंसर्णव का होता है आउनक क्या करना है एक mercury देता है और एक आपका साप्डाव करते हैं उसके बाद क्या करने है आपको आपको कब क्लिक करना होता है अगर आपको टैक्स से बजना है अगर आपका आप 15 जी फिलब कीजिए अगर 15 जी फिलब कीजिए अगर 15 जी फिलब कीजिए उसके बद आपको नीचे आजाना है आपका अधरकट में जो एड़ेस आपको यहां पर एंटर करना होता है एंटर करने के बाद उसके बाद धिकिए आपको पासबोई पासबोग या एंसल चेकवोई थिस दोनों में से एक चीज़ आपको अपड़ेट करना होता है cancelVESCLEAR होना चाहिए उसमें अपका नाम आपका रस पासबूक् old इसके बएक आपको श्यायट करना होता है यहां पर ऑपका view में आकर चेक करना है यहां पर भूल्म आपको खाजए आप हेट हो प्लॉकि किये हो आप लोग पासबूक या कैंसल चेक बोई लेता नहीं है आप एक काम कीजिए एप क्या मोलते उसका गूगल प्लेस्टों में जाए है ब्यूटी प्लस एक एप है उससे आप उस कैमरा से आप यह कीजिए और फोटो लीजिए फोटो लेने के बाद आपको हो जाए इसमें 100 के चाहिए होता है उसके बाद आपको क्या करना सब्स प्रोसेस करने के बाद टिक करने उसके बाद गेट ओटीपी मानना है आपको गेट ओटीपी मानना है जैसे आप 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 को 5-7 दिन के अंदर आपको पाईसे अपके एकॉंट में चले जाता है और यह दे क्लिक करके अपना स्टेटस चेककर्स से सेम परोसेस 10C के लिए 10C भी आप चाहिए 10 to same process है same आपको अपना ऋर्पनी पोट्धे के अप्ने गङए आपको सब्सक्राइए यह उते अप्यार फंदी करना यह दारिक हो सब्सक्राइब करने के बाद आपको सेम करने के बाद आपको सीम का एंसे होना चाहिए इस तरह सब एंसन होना चाहिए आपका एकाउंट नमबर आपका नेम सब कुछ मेंसन को थोड़ा भी मिस्टेक रहेगा तो लोग रिजेक्ट कर देता है ठीक है उसके बाद आपको टिक कीजिए ठीक करने के बाद आप समिट कीजिएगा आपको क्लेम सक्सेस्पूल समिट हो जाएगा दगे आपको क्लेम आपको टिक में दूंगा भी यहाँ पर तो दोस्तों यहाँ पर OTP आपको ऐसे देखिए वालिटी ओटी ओटीप अन सम्मिट क्लेम फर्म सक्सेस्पूल हो गया यहाँ पर देखिए लिके OTP अब भी है यहाँ पर वाइफ यहाँ वाइसे अप्डेट सक्सेस्पूली विद्डोग क्लेम फर्म सब्मिटेट तो साथ दिन के अंदर आपको पैसा आपको बैंक में आपको मिल जाएगा तो थैंक यूपर वाचिंग इस वीडियो अगर भीटो